हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ ईश्वर की अपार करुणा से आप सब खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे और साथ ही साथ पेरेंट्स की गाइडेंस में पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है Varnmala. बोलते समय हमारे मुंह से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं। इन ध्वनियों को लिखने के लिए निश्चित चिन्ह वर्ण कहलाते हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है और इसके छोटे टुकड़े नहीं किए जा सकते। बच्चों, वर्णों के मेल से ही शब्द बनते हैं। ध्वनि के बोले और लिखे जाने वाले रूप को वर्ण कहते हैं। बच्चों, जब इन वर्णों को निश्चित क्रम में लिखा जाता है तो उसे Varnmala कहते हैं। सरल शब्दों में वर्णों के व्यवस्थित समूह को Varnmala कहते हैं। वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर और व्यंजन। पहला स्वर। जिन वर्णों को बोलते समय किसी अन्य वर्ण का सहारा ना लेना पड़े उन्हें स्वर कहते हैं। हिंदी में कुल ग्यारह स्वर होते हैं। आ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। बच्चों, स्वरों को भी दो भागों में बांटा गया है, हास्य स्वर और दीर्घ स्वर। हास्य स्वर, हास्य स्वर को मूल स्वर भी कहते हैं। इन्हें बोलने में दीर्घ स्वरों की अपेक्षा कम समय लगता है। इनकी संख्या चार है, आ, ई, उ, री। दीर्घ स्वर, बच्चों दीर्घ स्वरों को बोलने में मूल स्वरों मतलब हास्य स्वर की अपेक्षा दो गुना समय लगता है। दीर्घ स्वरों की संख्या सात होती है, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। बच्चों, स्वर के बाद अब हम देखेंगे व्यंजन। व्यंजन, जिन वर्णों को बोलने में स्वर की सहायता लेनी पड़ती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी भाषा में तैंतीस व्यंजन होते हैं। बच्चों, इन्हें भी तीन भागों में बांटा गया है। पहला स्पर्श व्यंजन, दूसरा अंतःस्थ व्यंजन, तीसरा ऊष्म व्यंजन। हम देखेंगे स्पर्श व्यंजन। बच्चों, इन व्यंजनों का उच्चारण करते समय हमारी जीभ मुख के किसी न किसी भाग का स्पर्श करती है, तभी इन्हें स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। इसके अंतर्गत का से मा तक के सभी वर्ण आते हैं। अंतःस्थ व्यंजन, इसका अर्थ है भीतरी या बीच में।
बच्चों, इन वर्णों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के किसी भाग को पूरी तरह स्पर्श नहीं करती है, तभी इन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। ये व्यंजन हैं या, रा, ला, वा। अब है ऊष्म व्यंजन। इसके नाम से ही प्रतीत होता है ऊष्म यानी ऊष्मा या गरम। बच्चों, जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से गर्म श्वास निकले उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ये व्यंजन हैं शा, सा सा, हा। बच्चों, 11 स्वर और 33 व्यंजन के अलावा हिंदी में कुछ और वर्ण हैं, जैसे अंग और आहा। ये दोनों अयोगवाह हैं। इन्हें विशेषक चिन्ह भी कहते हैं। अब है डा और ढा। ये डा और ढा, इसके नीचे बच्चों एक बिंदु लगी रहती है। इसका प्रयोग करते समय सावधानी बरतनी पड़ती है। डा और ढा शब्द के शुरू में कभी नहीं आते हैं, ये बीच में या अंत में आते हैं। इन्हें इन्हें हम आगत ध्वनियाँ भी कह सकते हैं या कहा जाता है, जैसे पढ़ाई, लड़ाई, घड़ी, सीढ़ी, साड़ी इत्यादि। बच्चों, अब हम देखेंगे संयुक्त व्यंजन। जिन व्यंजनों की रचना दो व्यंजनों के मेल से होती है उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। हिंदी में चार संयुक्त व्यंजन हैं, छा, त्रा, ज्ञा, श्रा। अब देखिए, का प्लस शा से बना छा, क्षत्रिय वाला, ता प्लस, प्लस रा से बना त्रा, त्रिशूल वाला, जा प्लस ज्ञा, ज्ञा से बना सॉरी जा प्लस इया, इससे बना ज्ञा, ज्ञानी वाला ज्ञा, शा प्लस रा जिससे बना श्रा, जिसे हम कह सकते श्रीमान, श्रीमती, श्री, ऐसे शब्द बनते हैं। इन सब के बाद आपकी बुक में अनुस्वार, अनुनास, अनुनासिक और विसर्ग है। बच्चों, अनुस्वार को हम अंक बिंदु के नाम से भी जानते हैं। यह वर्ण के ऊपर लगने वाली बिंदु है। इसका उच्चारण, इसके उच्चारण में नाक से ध्वनि निकलती है, या कह सकते हैं इसका उच्चारण नाक से किया जाता है, जैसे हंस, सुंदर, गंगा, पंख इत्यादि। अनुनासिक, यह भी वर्ण के ऊपर लगती है। इसे हम बोलचाल की भाषा में चंद्र बिंदु भी कहते हैं। इसका उच्चारण गले और नाक दोनों से होता है, जैसे पाँच, गांव, सांप, चांद इत्यादि।
विसर्ग, बच्चों, यह वर्ण के बाद लगने वाला दोहरा बिंदु है। इसका उच्चारण करते समय हा की ध्वनि निकलती है, जैसे प्रातः, प्राया, अतः, पुनः, स्वतः आदि। आशा करती हूँ बच्चों आज का पाठ आपको समझ आ गया होगा। बच्चों, इस पाठ का अभ्यास कार्य स्कूल वेबसाइट से देखकर कॉपी में लिखें और याद करें।